असलम अलेकूं, वेलकम बैक टू मैं चानल कोकिंग वीद एसके, मैं हूँ शबीना खान और आज मैं आपके साथ शेयर करें हूँ मटन कोर्मी की रेसिपी, इतना आसान और इतना मज़ेदार और आपको देखने में नजर आ रहा होगा, यह बिल्कुल डेगी स्टाइल मटन क कोर्मा है, इसको बनाना बिल्कुल आसान है और बहुत जाइके कबन के तयार होता है, तो इस रेसिपी को शेयर करूंगे आपके साथ बहुत आसान तरीके से, आपको रेसिपी पसंद आया तो लाइक कीजेगा, चानल पर ने हूँ तो काइंडली सब्सक्राइब कर आप सभी के लिए शेयर करती रहते हैं, तो चलिए देखते हैं, इसको किस तरह से बनाया गया है, इस मटन कोर्मे को बनाने के लिए मैंने घी का इस्तमाल किया है, तो चाहे आप आधा घी ले सकते हैं, या फिर इसको पूरा घी में बना सकते हैं, या आधा घी और आधा ओ जो ज़ाय दानिदार ही आच्छा लगता है गी और भूड़ होता है। और या अच्छावगा मिर्च ऄदमध के मुलाइग है। यंक हाटा था इस ापनी पूर्ट के लिपस के नमक, मिर्च ए हो ह्मेशा से लेखनी कि लिए। तो नियुक्स के दाए उसके बाद मैंने यहां पर 4 तीस्पून है इसमें एट किया है इसमें आपको दिखानी पाई हूँ लेकिन 4 चमच मैंने इसमें चोटे चम मज होते हैं जितना भी मटन है इसमें अच्छे से अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे मसाले और गोश एक हो जाए और इसको कवर करके स्लो फ्लेम पर करीब 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे उसके बाद इसमें और चीजे आड़ करेंगे तो यहाँ पर 5 मिनट हो गयते हैं मैंने इसको खोल के देखा है तो जो गोश है और मसाले उसका पानी रिलीज हो रहा है तो इसको एक बारी उपर नीचे कर देंगे अच्छे से यह मिक्स कर देंगे और उसके बाद इसमें कुछ खड़े गरम मसाले आड़ करेंगे इस तरह से बनाया हो मतन कॉर्मा आपका इतना जबरदस्त बने का कि आप एक बार इस तरह से बना लेंगे उसके बाद आप हमेशा इसी तरह बनाना पसंद करेंगे अब मैंने यहाँ पर कुछ खड़े गरम मसाले लिये हैं इसमें मैंने दालचीनी ली है दो टुकड़े चोटे चार लॉंग चार चोटी लाइची है जावित्तरी का पीस है और थोड़ा सा जीरा है और आठ से दस दाने काली मिल्च के अब यहाँ पर मैंने हाफ टीस्पू कि आप इसके फैन हो जाएंगे मैंने यहाँ पर इसमें एक बड़ी लाइची भी आट की थी तो यहाँ पर देखें करीब 5-10 मिनट के बाद यह इस तरह से पानी पानी इसका रिलीस हो गया है गोश का और दही वगयरा का मैंने इसमें पानी का इस्तमाल बिल्कुल नहीं कि अगर आप इसमें कूकर में बनाएंगे तो बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगा बहुत जल्दी गल भी जाएगा तो यहाँ पर देखें मैं आपको दिखा रही हूं कि दही का जब इस तरह से इस्तमाल करते तो दाना देखें कितना पर्फेक्ट बनता है कोर्मे में जबकि इसे 45 मिनट लगें इस तरह से स्लो फ्लेम पे पकने में अगर आप इसको कूकर में बनाएंगे तो 10-15 मिनट में भी यह बनके तयार हो जाएगा गोश जिकल जाएगा आसानी से और आपका कोर्मा बन जाएगा अगर आप जल्दबाजी में बनाना चाहते हैं तो फिर आप बनाएगा और अगर आपको कोई जल्दी नहीं है तो फिर आप इस तरह से बना सकते हैं अब दानी के लिए इसमें चीज़े इस्तमाल करेंगे यहाँ पर मैंने तली हुई प्याज ली थी उसको क्रेश कर लिया है और यहाँ पर मैंने लिया था नारियल का बुरादा जो र मुगलई डिश बनाएंगे या किसी भी तरह की आप डिश बनाएंगे तो सारे चीजों में एक ही गरम मसाला यूज करेंगे आप हमेशा बहुत खुश्बुदार बहुत रॉयल किसम का मसाला है आप इसको बना के अपने किचन में जरूर आट कीजेगा तो यहाँ पर मैंन से पक जाए पानी के साथ मिलके तो आप चाहें तो इसको इसी तरह से भी भून के उतार सकते लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा पानी का इस्तमाल किया है जिससे इसमें और भी पर्फेक्ट दाना बन जाएगा प्याज और नारियल के साथ तो यहाँ पर देखिए हमारा मज़दार सी रेस्पी आप सभी के शाहर शेयर करती रहती हूँ तो यहाँ पर देखिए इसको 5-10 मिनट इसी तरह से पकने दिया है इसमें 1 टीस्पून केवडा वाटर आट किया है और उसके बाद यह हमारा मज़दार सा कॉर्मा बनके रेडी हो गया है आपको रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं अगली नहीं किसी वीडियो में तब तक के लिए अला हाफिज थैंक यू फॉर वाचिंग गुडबाई